आज हम बनाएँगे bread, वो भी गेहूँ के आटे के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर से कितना अच्छा कैरेमलाइज हुआ है और ये कितना स्पॉन्जी और बाउंसी बना है। है ना परफेक्ट? इससे आप sandwich, cheese toast बहुत सारी वैरायटी बना सकते हैं।
तो चलिए गेहूँ के आटे की bread बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक tablespoon dry active yeast लिया है। इसी के साथ एक टेबलस्पून शक्कर, दो टेबलस्पून दूध और हाफ अ टेबलस्पून जितना हमने यहाँ पे नमक लिया है और हाफ अ टेबलस्पून जितना मिक्स हर्ब लिया है। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, मैंने bread को फ्लेवरफुल बनाने के लिए लिया है। सबसे पहले हमें यीस्ट को फर्मेंट करना है। एक बाउल में मेज़रिंग कप से हाफ अ कप जितना हम हल्का सा गुनगुना पानी लेंगे। इसी के साथ डाल देंगे एक टेबलस्पून शक्कर। जैसे ही शक्कर मेल्ट हो जाए, इसमें हम एक tablespoon active dry yeast डाल देंगे और मिक्स करके कवर करके 10 मिनट के लिए इसे हम साइड में छोड़ देंगे। अगर आप इंस्टेंट वाला यीस्ट यूज़ करते हैं तो उसे आप डायरेक्ट आटे में भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे हम गेहूँ के आटे को छान लेंगे। मैंने यहाँ पे ढाई कप जितना गेहूँ का आटा लिया है। इसे हमें अच्छे से छान लेना है ताकि कोई भी लम्स ना रहे और आटे में एक अच्छी सी एरेशन भी आ जाएगी। मेज़रमेंट यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा ज़रूर। 10 से 12 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं यीस्ट हमारा बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हो गया है। फटाफट से हम आटे का डो बना लेंगे। गेहूँ के आटे में नमक, मिक्स हर्ब्स और एक टेबलस्पून जितना मैंने तेल डाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें डाल देंगे हमारा एक्टिव किया हुआ यीस्ट। अगर आपका यीस्ट इस तरह से एक्टिव नहीं होता है तो मतलब वो ख़राब हो चुका है, तो आप उससे आटे का डो बिल्कुल मत लगाइएगा। आपका bread जो है वो अच्छे से फूलेगा नहीं। आटा गूँथने के लिए हमें गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना है। बहुत ज़्यादा ठंडा या गर्म पानी हमें यूज़ नहीं करना है। यहाँ पे ढाई कप आटे में मैंने डेढ़ कप जितना पानी का इस्तेमाल किया है, जिससे हमारा डो बिल्कुल परफेक्ट बन गया है। शुरुआत में ये थोड़ा सा चिपचिपा लगेगा, लेकिन हाथों में तेल लगा के इसे हम इस तरह से स्ट्रेच एंड फोल्ड करेंगे, ये फिर आटा जो है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। पाँच से सात मिनट के लिए हमें आटे को अच्छे से गूँथ लेना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, अब हमारा आटा उतना चिपचिपा नहीं रहा है। अगर आटा हाथों में बहुत ज़्यादा चिपक रहा हो तो आप थोड़ा तेल लगा के उसके बाद इसे मसल सकते हैं। अब एक बाउल को हम थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे और हमारा गूँथा हुआ bread का जो आटा है इसे हम इसमें अंदर रख देंगे। यहाँ पे मैं इसे इस तरह से रैप कर रही हूँ। आप अगर चाहें तो इसे एयर टाइट एक कंटेनर में भी भर के रख सकते हैं ढक्कन लगा के।
अच्छे से सील कर लेंगे ताकि इसमें एयर अंदर ना जाए और इसका फर्मेंटेशन जो है वो अच्छे से हो पाए। अब आप इसे किसी भी गर्म जगह पे रख सकते हैं। मैं ना इसे अवन में ही रख देती हूँ। ऐसा करने से इसका फर्मेंटेशन का प्रोसेस जो है वो ज़्यादा बेहतर होगा। इसे हमें एक से डेढ़ घंटे के लिए फर्मेंट करने के लिए छोड़ देना है। और आप देख सकते हैं हमारा आटा जो है वो फूल के जस्ट डबल हो गया है। जब हमने बाउल में रखा था तो हमारा बाउल जो है मुश्किल से आधा भरा हुआ था और आप देख सकते हैं ये हमारा आटा कितना अच्छे से फूल गया है। फ्लैट सरफेस पे थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसे हम हल्के हाथों से मसलेंगे। अभी यहाँ पे हमें आटे को बहुत ज़्यादा नहीं मसलना है, वरना इसकी एरेशन जो है वो चली जाएगी। बस हल्का सा मसलेंगे और इस तरह से फैलाएंगे। अब यहाँ पे मेरे पास cake टीन जो है वो रेक्टेंगल शेप का है, तो इसीलिए हमें रोल करते हुए रेक्टेंगल शेप देना है रफली। बस हल्के हाथों से इसे हम रोल करेंगे और जो हमारा cake टीन है उसे हम ग्रीस कर लेंगे। आज यहाँ पे मेरे पास बेकिंग पेपर नहीं है तो मैंने इसे ऐसे ही ग्रीस करके बेक करने वाली हूँ। आटे को हम cake टीन के अंदर रख देंगे। ये अभी आधा ही दिख रहा है ना, इसे हम पैक करके वापस रख देते हैं कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए।
और उतनी देर में ये आटा फिर से बहुत ही अच्छे से फूल जाएगा। ये स्टेप करना बहुत ही ज़रूरी है, इसे स्किप बिल्कुल मत करिएगा। अब यहाँ पे हमें एक मिल्क वॉश बना के तैयार करना है। एक टेबलस्पून शक्कर और दो टेबलस्पून दूध को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। मैंने यहाँ पे आटे को 45 मिनट के लिए फिर से फर्मेंट होने के लिए छोड़ दिया था और आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से फूल गया है। अब बारी है इसे बेक करने की। कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए हम अवन को प्रीहीट कर लेंगे। और अगर आप इसे अवन में बना रहे हैं तो अवन को भी हमें 15 मिनट के लिए प्रीहीट करना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने हाफ अ टीन भर के रखा था और अभी हमारा टीन जो है वो पूरा फूल के भर गया है। मैंने थोड़े से ऊपर काले तिल डाल दिए हैं। ये अगेन कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। ऊपर से हमारा बनाया हुआ थोड़ा सा मिल्क वॉश डाल देंगे और इसे प्रीहीट किए हुए अवन में रख देंगे। कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्री पे 35 मिनट के लिए इसे हम रखेंगे। 30 से 35 मिनट में ये आराम से बेक हो जाता है। 20 मिनट तक तो पहले इसे हम बेक होने देंगे और इसके बाद एक बार फिर से ये मिल्क वॉश इसके ऊपर लगा लेंगे। इससे ना एक बहुत ही अच्छा ऊपर क्रस्ट आएगा, जो दिखने में भी सुंदर दिखता है और खाने में भी अच्छा लगता है। इसके बाद हम इसे कंटिन्यू बेक करेंगे। 30 मिनट के बाद एक बार चेक कर लेंगे और फिर 35 मिनट तक बेक करके इसे हम बाहर निकाल लेंगे।
bread हमारा बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है और ये ऊपर कैरेमलाइज क्रस्ट जो आया है वो आप देख सकते हैं। जब bread को हम बेक करते हैं तो ऊपर का पोर्शन जो है वो थोड़ा सा हार्ड होता है। पहले तो हम bread को ठंडा होने देंगे। जैसे ही ये ठंडी हो जाए, एक गीले कपड़े को ऊपर रख देंगे और इसे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम bread को डिमोल्ड करेंगे। मैंने ना ये bread को शाम को बना के ऐसे ही छोड़ दिया था और फिर नेक्स्ट डे डिमोल्ड किया था। इसी वजह से साइड से थोड़ी सी ड्राई हुई है, लेकिन अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार बनी है। आप देख सकते हैं, इसके अंदर जो जाली बनी है, इसे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं ये bread कितनी सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। इसे कट करने के लिए जो नाइफ आती है ना, वो मेरे पास नहीं है, तो मैं इसे नॉर्मल चाकू से ही कट कर लेती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा bread का स्पॉन्ज जो है वो कितना सॉफ्ट और बाउंसी बना है और ऊपर से क्रस्ट भी कितना अच्छा आया है। है ना लाजवाब? तो अगली बार आपका जब भी bread खाने का मन करे, आप इसे घर पे आराम से बना सकते हैं, वो भी बिना किसी झंझट के। cheese toast, sandwich या bread pakora, जो चाहे आप ये bread से बना सकते हैं।
है ना बहुत ही आसान? तो आप भी ट्राई कीजिए और कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हम जब भी कोई नई रेसिपीज डालें आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you for watching and keep sharing.